मॉर्निंग एवरीवन, जय हिंद। मेरा नाम है कीर्ति पांडे और आज हम लोग बात करने वाले हैं current affairs के बारे में। आज 21 फरवरी है, बहुत अच्छा दिन है, मंडे भी है 21। Okay, so let's start the session. अगर आप लोगों ने कल का सेशन नहीं देखा है, बहुत सारे स्टूडेंट, मैं अभी कमेंट पढ़ रही थी, तो कल जो है सुबह साढ़े नौ बजे से लेकर क्लास हुई है, तीन घंटे की क्लास है, जिसमें सबसे पहले आपको साइंस की क्लास मिलेगी एक घंटे की, फिर मेरी क्लास मिलेगी आपको जहाँ पे हम लोगों ने कंबाइंड जी के पढ़ा है, current affairs भी है उसमें, और उसके लास्ट में आपको जिवेश सर की क्लास मिलेगी और जिवेश सर ने भी जी के पढ़ाया है। तो कल जो है वो जी के का मैराथन था, तो जो 100 क्वेश्चन, 100 मार्क्स के 120 क्वेश्चन आते हैं आपके CDS के एग्जाम में, चाहे वो ओटीए हो, आईएमए हो, एयरफोर्स हो या फिर नेवी है, तो आपके लिए वो क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं। काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस थे, मेरे अकेले के 100 क्वेश्चंस थे, सो you can मतलब इमेजिन कितने सारे क्वेश्चंस होंगे, right. So let's start the session. बच्चे, क्लास जो हुआ है वो डिफेंस अड्डा 24/7 है ना, इसके ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे हुआ है, इसी चैनल पे आपको मिल जाएगा उसका लिंक, एक बार सर्च कर लें। तो पहला जो न्यूज़ है वो ये है, बहुत सारे न्यूज़ है और एक्चुअली जो सैटरडे और फ्राइडे का क्लास हुआ था तो उसका रिवीजन भी है, तो थोड़ा रैपिड फायर भी रहेगा, कुछ नए क्वेश्चंस और कुछ रिवीजन। चले let's start. हाँ, तो seventh soil health card day observed on 19 February 2022। तो सॉइल का ये क्वेश्चन है, इसके लिए कार्ड बना है और ये seventh seventh soil head health card, health card का मतलब ये जो एनपीके होता है, नाइट्रोजन फॉस्फोरस पोटैश है ना, पोटेशियम का जो मात्रा है सॉइल में वो ऐसा होना चाहिए four is to two is to one, लेकिन हम लोग का जो मात्रा है वो सही नहीं है और इस कारण से इसके लिए हेल्थ कार्ड बनाना पड़ता है। और सॉइल में आपको पता होना चाहिए कि कितने टाइप के सॉइल हैं, जैसे कि जलोढ़ मिट्टी जिसको एलुवियल सॉइल बोलते हैं, भारत में सबसे ज़्यादा पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है? रिवर्स के बेसिन पे पाई जाती है और कोस्टल एरिया में भी पाई जाती है। फिर है सेकेंड नंबर पे रेड एंड येलो सॉइल, जो कि बहुत ज़्यादा डेजर्टिफाइड एरिया, मतलब I am not saying desert but I am saying desertified, मतलब कि वो थोड़ा कुछ डेजर्ट जैसा है, ठीक है। तो ये बुंदेलखंड, बघेलखंड के एरिया में मिलती है, यहाँ मोटा अनाज का खेती होता है और पल्सेस का खेती होता है, और ये होती है रेड कलर की, पानी डालने पर ये येलोइश दिखती है क्योंकि इसमें आयरन ऑक्साइड बहुत ज़्यादा है। जब आप मार्स पे जाएंगे, जब मंगल पे हम लोग का ग्रह बन जाएगा, भी बोल रहे हैं ना मंगल पे ग्रह होगा, मंगल पे घर होगा, ग्रह पे घर होगा, तो भी आपको रेड सॉइल ज्यादा मिलेंगी जिसमें आयरन ऑक्साइड की मात्रा ज्यादा है। थर्ड सॉइल जो है वो है black soil. Black soil volcanic eruptions के कारण आती है। तो जब भारत यूरोएशिया में ऐसे ऐसे घसा घसा के ऊपर जा रहा था तो ब्लैक सॉइल बना जो कि महाराष्ट्र में मिलता है। Next soil is mountain soil, जहां जहां पहाड़ है, जैसे जम्मू एंड कश्मीर, उसके बाद नॉर्थ ईस्ट का जो एरिया है वहां पहाड़ है, तो वहां पे आपको माउंटेनियस सॉइल मिलेंगे, जहां थार डेजर्ट है, रेगिस्तान, राजस्थान, जैसलमेर एरिया।
तो वहां पे आपको एरिड सॉइल मिलेंगे, सैंडी सॉइल, और लास्ट जो है वो थोड़ा सा भारत के एकदम नीचे में यहाँ पे लेटेराइट सॉइल मिलता है। लेटेराइट सॉइल क्या होता है, यहाँ पे कॉफी का उत्पादन होता है और ये केरला में मिलता है। लेटेराइट सॉइल वो जगह में मिलता है जहाँ पे बहुत ज्यादा बारिश होती है। तो सॉइल में हमेशा एक चीज याद रखेंगे, इवेपोरेशन एंड ट्रांसपिरेशन। अगर बारिश बहुत ज्यादा हो रही है तो वहां पे लीचिंग होगा कि सारा मिनरल जो है वो एकदम जमीन के सतह पे चला जाएगा नीचे, यानी कि वहां पे ट्रांसपिरेशन ज्यादा है, है ना। तो ये सॉइल जनरली एसिडिक होते हैं इन नेचर। उसके बाद इवेपोरेशन अगर ज़्यादा है, यानी कि अगर सॉइल में बहुत ज़्यादा गर्मी आ रही है और उसके सारे मिनरल्स जो हैं वो ऊपर की ओर जा रहे हैं, ऊपर की ओर ऐसे ट्रैवल कर रहे हैं, तो इवेपोरेशन ज़्यादा है और ट्रांसपिरेशन कम है। और ये soil generally basic in nature होते हैं, जैसे कि राजस्थान में जो सॉइल होते हैं उसमें कैल्शियम पोटेशियम की मात्रा ज़्यादा होती है। क्लियर है गाइज, अंडरस्टूड, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। हम लोग को अड्डा के किसी भी क्लास का बच्चे अब ना ये रूल है कि पीडीएफ जो है आपको अड्डा के ऐप पे ही मिलेगा। क्लास के बाद आपको अड्डा के ऐप पे आज के बाद से पीडीएफ्स मिलना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो मेरा क्लास जैसे अभी नौ बजे खत्म होगा तो आप लोग एक बार जाके चेक कर लीजिएगा, साढ़े नौ दस तक आपको पीडीएफ अड्डा के ऐप पे मिल जाएगा। ओके गाइज, हाँ जी। तो नेक्स्ट आप देखिए World Day of Social Justice observed on बीस जन बीस फरवरी। तो आप लोग हमको ये बताएं कि जस्टिस वाला जितना आर्टिकल है, जस्टिस का कौन सा आर्टिकल हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में है जहां फंडामेंटल राइट शुरू होता है? कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल राइट कहाँ शुरू होता है? पार्ट देखिए, हम current affairs के साथ स्टैटिक पढ़ा रहे हैं, यही चीज एग्जाम में भी होता है, क्वेश्चन होता है current affairs का, है ना, और लेकिन पूछा जाता है क्या, स्टैटिक, ठीक है। हाँ बिल्कुल सूर्यकांत, आपका बात बिल्कुल सही है। चलें देखें, तो अब आपको क्या करना है, third part fundamental rights article 12 से 35। अब आपको हमको यहाँ पे ये बताना है कि जस्टिस का कौन सा है। जस्टिस बोले तो कि बच्चे अगर 18 साल के नीचे हैं तो उनके आप फोर्स लेबर नहीं करा सकते हैं, इस टाइप की चीज जो है वो जस्टिस में आते हैं। तो कब से कहाँ तक जस्टिस है, और justice exactly as a word हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहाँ पे मेंशन है, तो प्रियम्बल में मेंशन है, कहाँ से ये लिया गया, what is the source? तो लिबर्टी, जस्टिस एंड फ्रेटर्निटी हम लोगों ने फ्रेंच रिवॉल्यूशन से लिया है। कब हुआ था फ्रेंच रिवॉल्यूशन? 14 जुलाई को हुआ था। 14 जुलाई ईयर है सेवनटीन 89 Bastille was broken. कौन से किंग थे? लुइस 16 थे। कहाँ पे मिलेगा ये पढ़ाई? NCERT class 9 chapter number 1 French revolution. खैर, तो ये सोशल जस्टिस है, यानी कि सामाजिक न्याय, ठीक है। तो ये है world day of social justice. Next question, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में प्रियम्बल में तीन तरह के जस्टिस का बात किया गया है, यहाँ पे हम लिख देते हैं। इकोनॉमिक जस्टिस आर्थिक, सोशल जस्टिस सामाजिक, और पॉलिटिकल जस्टिस राजनीतिक न्याय। नेक्स्ट, फुटबॉल के लेजेंड हैं सुरजीत सेन गुप्ता। तो सुरजीत सेन गुप्ता जो है इनका निधन हो गया है। क्लियर है? चलिए next question, career counselling workshop. तो बहुत लोग को, जैसे आप लोग को भी अभी समझ में नहीं आता है कि मैम मेरा साइंस भी स्ट्रांग है लेकिन आर्ट स्ट्रांग नहीं है, तो मुझे ऑफिसर बनना है, तो हम कौन सा ऐसा एग्जाम दे जिसमें मेरा टैलेंट शोकेस हो सके और वो एग्जाम का प्रोफाइल भी ऐसा हो कि बाद में हमको मन लगे, है ना। क्योंकि एक चीज़ मैंने नोटिस किया है कि बीटेक करने के बाद आप लोग को IT company में जल्दी जॉब लग जाता है, लेकिन तो भी कम सैलरी लेकर ऐसा काम करना ज़्यादा मतलब लोगों को पसंद आता है जहाँ पर आपके मन लायक काम हो। जैसे मैकेनिकल में कोर काम मिल गया या सिविल में कोर का काम मिल गया, इलेक्ट्रिकल में भी कोर का काम मिल गया। और आईटी तो पढ़े ही नहीं है ना, अगर आईटी पढ़ना ही होता, आईटी ही करना होता तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में क्यों नहीं एडमिशन लेते या फिर कंप्यूटर साइंस में क्यों नहीं एडमिशन लेते। तो करियर काउंसलिंग बस यही है कि टैलेंट आपके पास है, नॉलेज आपके पास है, बस आपको एक राह दिखा देना कि देखिए आप जो चाह रहे हैं, आपके मन लायक चीज़ जो है वो ये है। जैसे कि आप लोग शादी वादी में लिस्ट बनाते हैं ना, वो ऐसा लड़का चाहिए वैसी लड़की चाहिए, तो वो शादी डॉट कॉम वाले ब्रोकर्स क्या करते हैं, आपको वो लिस्ट का सबसेट दे देते हैं कि देखिए ये जो है आपके पास ऑप्शन है, वैसे एक करियर काउंसलिंग है। तो ये जो है परामर्श शुरू हुआ है और ये बीकानेर में शुरू हुआ है। ये सारी बच्चियों को बहुत ज़्यादा स्किल है इनके पास, बस इनको जगह दिखानी है। एसबीआई इको रैप रिपोर्ट, हाँ क्या आप लोग पूछ रहे हैं मैम? ठीक है, हाँ वहां भी मिल जाएगा निखिल, ठीक है। तो ये देखिए एसबीआई ने इको रैप रिपोर्ट दिया है कि इस साल के लिए जो हमारा जीडीपी ग्रोथ रेट है भारत का वो 8.8 होगा। क्लियर है गाइस, अंडरस्टूड? सीआईएसएफ का क्लास आज से शुरू है, आज से 21 फरवरी से सीआईएसएफ शुरू हो चुका है। अब देखिए ये एक जानवर, इसका नाम है पैंगोलिन, ठीक है। पैंगोलिन के कारण ही माना जाता है कि कोरोना वायरस शुरू हुआ था। पैंगोलिन जो है वो भारत और चाइना में मिलता है, दो तरह का ही होता है, इंडियन पैंगोलिन और चाइनीज पैंगोलिन। तो हमारा जो चाइना का बॉर्डर है अरुणाचल प्रदेश, वहां पे आपको पैंगोलिन मिलता है।
चाइना लोग तो खा जाता है सब चीज़, तो वहाँ पे ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, हमारे पास ये एंडेंजर्ड है, है ना। तो अभी आप देखें हम लोग इसके लिए भी दिवस मना रहे हैं और ये जो है 19 फरवरी है, ये इसका मुंह है। ऐसे तो हमको यहाँ पे भी डर लग रहा है इसको देख के। खैर चलिए next question. 17th IBA Indian Banks Association Annual Banking Technology Award 2021 announce हो चुका है। इसके बारे में डिटेल अभी आपको क्वेश्चंस में मिल जाएगा, ठीक है। तो 17 IBA Indian Banking Association Annual Banking Award Technology Award जो है ये अनाउंस हो चुका है। अमित शाह ने लॉन्च किया है शस्त्र ऐप। अमित शाह जी ने शस्त्र ऐप और smart card arm licence of Delhi police, तो इनके लिए शस्त्र ऐप है और लाइसेंस होना चाहिए तभी आप आर्म रख सकते हैं। ऐसे मन किया तो जाके बंदूक नहीं खरीद सकते हैं, फिर आप पे आर्म्स एक्ट लग जाएगा, फिर ताड़ा लग जाएगा। तो एक बार जब ताड़ा लग जाता है इंसान पे तो वो कहीं का नहीं बचता है। संजय दत्त का वो देखे होंगे ना आप लोग संजू मूवी, ठीक है। तो ये सब बहुत खतरनाक चीज़ है और लाइसेंस गन को भी बार बार लाइसेंस रिन्यू कराना पड़ता है। जैसे अगर आप गाड़ी चला रहे हैं, आपके पास लाइसेंस ही नहीं तो पुलिस पकड़ सकती है। वैसे अगर सिर्फ बंदूक आप कैरी भी कर रहे हैं, आपके घर पे भी है, तो उसका प्रॉपर कागज़ होना चाहिए, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखें, Nepal will be the first country to deploy India's UPI platform. तो भारत का यूपीआई नेपाल में यूज हो रहा है। हम लोग श्रीलंका को हेल्प कर रहे हैं उनका आधार कार्ड विकसित करने में, यूनिक आइडेंटिफिकेशन कार्ड विकसित करने में। तो these are our milestones guys कि internationally we are assisting people, internationally लोग जो है वो हमारे ऐप्स को यूज कर रहे हैं, ठीक है। चले, Institute of Economic Growth name Chetan Ghate as its new director. तो ये एक इंस्टीट्यूट है इकोनॉमिक ग्रोथ का, आर्थिक विकास का, और यहाँ पे ये चेतन घाटे जी को अपने नए डायरेक्टर के रूप में इन्होंने अभी अनाउंस करा है। क्लियर? फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, अभी अभी पढ़े हैं हम लोग, तो ऐसे कोई भी स्टूडेंट नहीं चाहिए, सारे के सारे स्टूडेंट जो हैं वो आंसर देंगे इस क्वेश्चन का। यस, नो एक्सक्यूज बिकॉज अभी बताएं। तो चलिए बताइए जल्दी से आंसर क्या है इसका आंसर। वर्ल्ड पैंगोलिन दिवस हम लोग कब मनाते हैं? सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दें, लाइक कर दें, क्योंकि बहुत आराम आराम से हम लोग यहाँ पे सारे current affairs को पढ़ लेंगे। एक भी कुछ भी आपको अनाउंसमेंट या कुछ यहाँ नहीं मिलेगा। What I have decided that in current affairs class I am not going to announce anything, only studies. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यस, तो सबको पता है, इसमें तो कोई डिस्कशन का बात ही नहीं है। वर्ल्ड पेंगोलिन दिवस थर्ड सैटरडे ऑफ फरवरी को मनाया जाता है। पहला बात याद रखिएगा, हर बार 19 फरवरी को नहीं मनाया जाएगा, थर्ड सैटरडे ऑफ फरवरी को ही मनाया जाता है, ठीक है। तो ये जो है 19 फरवरी को अभी हम लोग मना रहे हैं और ये इलेवेंथ एडिशन है, यानी कि ग्यारहवां बार हम लोग इसको मना रहे हैं। क्लियर है गाइज? और ये एक बहुत यूनिक मैमल है। मैमल तो आप समझते होंगे ना, जो बर्थ देता है, बच्चा देता है, वो मैमल कहलाता है। और बर्ड्स जनरली एग देती हैं। एक और मतलब ये देखिए, I am not a biology student, लेकिन कुछ कुछ चीज़ जो हमको पता है वो हम बता देते हैं। जिसका आउटर ईयर होता है, जैसे आपका कान दिख रहा है, तो वो लोग बच्चा देते हैं। जिनका इनर ईयर होता है, जैसे कि चिड़िया, कान नहीं दिखेगा, तो वो लोग जो है अंडा देते हैं। ऐसा I have heard from someone, ठीक है। तो आप लोग इसको चेक कर लेंगे एक बार। और स्पीड अप कंजर्वेशन इनका बचाने के लिए बात है। Pangolin are one of the most heavily trafficked animal, यानी कि इनका बहुत ज़्यादा तस्करी होता है। उनके स्किन के लिए, स्किन में केराटिन बहुत ज़्यादा होता है, तो दवाई बनाने के लिए भी होता है। फर्स्ट न्यू बैच जो है बच्चे रश्मि 1 मार्च से शुरू है। Their number are rapidly declining in Asia and Africa, इनका नंबर बहुत घट रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। कल हम बहुत बार वाटर टैक्सी के बारे में अनाउंस कर चुके हैं। अगर वाटर मेट्रो आएगा तो आप लोग क्या बताएंगे? कोचिन केरला बताएंगे। Kochi Kerala is for what? अगर पूछा जाएगा water metro project, and you, I am sorry about my voice if it is irritating, तो भी आप सुन लीजिए प्लीज, क्योंकि इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हाँ, फर्स्ट मार्च से आपको CDS का नया बैच मिलेगा। तो ये देखिए बिल्कुल महाराष्ट्र मुंबई में सर्बानंद सोनोवाल जी, जो कि union minister of port shipping and waterways है, उन्होंने 17 फरवरी को बोला कि मुंबई एंड नवी मुंबई के बीच में 45 मिनट से एक आवर लगेगा, मतलब ये रिड्यूस हो जाएगा यहाँ पे जाने का। मान लीजिए पहले जितना भी लगता होगा उसमें एक घंटा कम हो जाएगा अगर हम लोग वाटर टैक्सी टैक्सी शुरू कर देंगे। टोटल 8 बोट जो है बेलापुर से शुरू हो गया है, तो आप लोग भी जाइएगा। तो बेलापुर से बहुचा ढाका साउथ मुंबई जो है आप जा सकते हैं। मैं गई नहीं हूँ तो मुझे आइडिया नहीं उतना, आप लोगों को पता होगा, ठीक है। Next question, smart card, arm licence and Shastra app, ये अभी अभी एक पुलिस स्टेट एंड यूटी ने लॉन्च किया है। अब आप बताएं कि ये किसने लॉन्च किया है। और बच्चे आप लोग सेशन को देख रहे हैं लेकिन सेशन को लाइक नहीं कर रहे हैं, और लाइक तो छोड़िए, मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप आंसर नहीं दे रहे हैं, तो ये आपका टेस्ट नहीं हो पाएगा यहाँ पे। तो अभी अभी आप लोगों ने पढ़ा है कि पचहत्तरवां एनिवर्सरी ऑफ दिल्ली पुलिस, ठीक है, 75 साल हो गए हैं दिल्ली पुलिस को हमारा सेवा करते हुए, और अमित शाह जी, क्योंकि पुलिस जो है वो होम मिनिस्ट्री के अंदर आता है, तो अमित शाह जी ने क्या कहा है कि स्मार्ट कार्ड और शस्त्र ऐप हम लोग देंगे दिल्ली पुलिस लाइसेंसिंग यूनिट को। क्लियर है guys? Understood? Next question, next question is कि NMSC, what is NMSC? Who has been the who has been appointed as India's first National Maritime Security Coordinator? Now this is a surprising question because इसके बारे में अभी हमने बताया नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, दो तीन दिन पहले बताया है, तो जल्दी बताएं इसका आंसर। तो हाँ, थोड़ा सोच लीजिए उसके बाद बताइए। तो देखिए यहाँ पे क्या है कि जी Ashok Kumar, retired vice admiral G Ashok Kumar को चुना गया है। भारत का पहला ऐसा पोस्ट है, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इनका नाम है, ये क्या है post? National maritime security coordinator. Government of India ने ये डिसीजन लिया है कि अब ये पोस्ट बनेगा और ये क्या करेंगे, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल जो सेक्रेटेरिएट है, जो कि अजीत डोभाल जी हैं, उनको असेस करेंगे। Excuse me, yes, next question, sorry. अब देखिए आईपीओ के बारे में हम आपको बताएं, जैसे स्टॉक मार्केट होता है ना कि कंपनी वन ने अपना शेयर दिया, फिर आप लोगों ने खरीदा, फिर आप लोगों ने बेचा, फिर दूसरे ने खरीदा, फिर तीसरे ने खरीदा, ये सब होते रहता है। मुझे नहीं समझ में आता है, आप लोगों को आता होगा तो वेरी गुड। तो अभी आईपीओ यानी इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, अभी तक इसको किसी ने खरीदा नहीं है। अब इस कंपनी को पैसा चाहिए होगा, कितना पैसा चाहिए इसको? यूएस डॉलर एट बिलियन पैसा चाहिए। तो उसका इन्होंने स्टेक, मान लीजिए कि महंगा भी होगा, मान लीजिए किसी को आठ हजार चाहिए, तो वो क्या करेगा, चार रुपए के दो हजार शेयर मार्केट में डाल देगा। तो उसी तरह से इनको इतने चाहिए तो जो भी है ये अपना शेयर डाल दिए। और ये कौन सा है, एल आई सी है। बताए थे कल, एल आई सी ने अपना ये आईपीओ रिलीज कर दिया है तेरह फरवरी 2022 को, to sell five percent of centre stake in the company. तो ये तो सरकारी कंपनी है ना, सेंटर का स्टेक है। तो बेसिकली यहाँ पे क्या हो रहा है, जब सेंटर अपना शेयर मार्केट में डाले और चाहे कि दूसरे लोग उसको खरीद लें, तो उसको कहते हैं डिसइन्वेस्टमेंट। समझ में आ रहा है, डिसइन्वेस्टमेंट। एक इंटरव्यू का क्वेश्चन हम आपको बताते हैं, बार बार पूछा जाता है कि जितने भी पीएसयू हैं तो वो सारे घाटे में जा रहे हैं और सरकार उसको बेच रहा है स्टेक, तो क्या आप चाहते हैं कि सरकार बेचे या ना बेचे? तो वो आंसर आप खुद बताइएगा। हम आपको एक पॉइंट बताते हैं कि ये जैसे प्राइवेट कंपनी का मोटिव क्या होता है, प्रॉफिट, उनको बस प्रॉफिट, कैपिटलाइजेशन। लेकिन जितने पीएसयूज हैं, पब्लिक सेक्टर यूनियन, इनका मोटिव था एम्प्लॉयमेंट, लोगों को ज्यादा से ज्यादा रोजगार देना। तो their their main motive was not profit, कि उनको बस लाभ ही लाभ चाहिए, इसीलिए उन्होंने कंपनी खोला है। तो इस बात को हमेशा ध्यान रखते हुए चलना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
As per IBA, as per IBA Indian Bank Association 17th annual banking technology award कौन से बैंक को best technology bank of the year मिला है? कल ये बता चुके हैं और आप लोग आंसर बताएंगे। अगर 51 से परसेंट से ज़्यादा शेयर बेच देंगे तो strategic disinvestment. Okay, very good, Mike Pompeo impressed. हाँ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तो आंसर बताएं कौन सा बैंक जो है वो टेक्नोलॉजी में बेस्ट बैंक है? नहीं, गलत बता रहे हैं। चलिए सही आंसर बताइए। हाँ, Bank of Baroda guys, Bank of Baroda कल बताए थे। हाँ ठीक है, तो यहाँ पे देखिए बैंक ऑफ बड़ौदा है, लार्ज बैंक सेगमेंट सेगमेंट में बैंक ऑफ बड़ौदा है, स्मॉल बैंक में साउथ इंडिया बैंक है, फॉरेन बैंक में सिटी बैंक है। ठीक है, तो ये सारे बैंक को अवार्ड मिला है किसमें? Inter Indian Bank Association seventeenth annual banking technology award. Clear है गाइस? बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ जी, रेपो रेट याद होना चाहिए, रिवर्स रेपो रेट अगर नहीं पता है कोई बात नहीं, हम इकोनॉमिक्स के बेंच में बता देंगे। ठीक है, Which bank has partnered with e with Easy Tap to provide integrated POS solution to the merchant? अब ये क्या है? पॉइंट ऑफ सेल होता है, POS जो है पॉइंट ऑफ सेल होता है। तो अगर उनके पास डिजिटल, जैसे मान लीजिए कि कोई आपको कहीं से कुछ खरीदना है और आपके पास कैश नहीं है, तो आप चाहते हैं कि वहाँ पे पेटीएम या फोन पे हो पॉइंट ऑफ सेल, तो वो नहीं होगा तो आप उसको पे कैसे कीजिएगा? तो ये जो बैंक है कोटक महिंद्रा बैंक ने टाई अप किया है इजी टैप के साथ point of sale solution provide करने के लिए। 4000 जगह लोकेशन इन इंडिया पे ये डिजिटल पेमेंट मार्केट स्पेस बनाने की बात कर रहे हैं। क्लियर है गाइज? यस। रेपो रेट चार है, रिवर्स रेपो रेट तीन पॉइंट थ्री फाइव है। Very good. Global trade update report was global trade value record in 2021। तो ये कितना था पूरे दुनिया में ग्लोबली ट्रेड जो है उसमें कितना का ट्रेड हुआ है, चले बताएं। तो देखिए यहाँ पे 28.5 ट्रिलियन, ठीक है। तो Union Conference on Trade and Development UNCTAD, आप लोग बताइए अनटैग्ड का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, ने रिलीज किया है ग्लोबल ट्रेड अपडेट रिपोर्ट, और ये जो है 2022 में रिलीज किया गया है 17 फरवरी 2022। और ये कह रहा है कि ग्लोबल ट्रेड जो है गुड्स एंड सर्विसेज का वो अभी तक दुनिया में सबसे ज़्यादा हुआ है 28.5 ट्रिलियन, यानी पूरा दुनिया का, भारत का नहीं कह रहे, पूरे दुनिया का ये ट्रेड हुआ है, 25% इंक्रीज हुआ है 2020 का, जो कि कोविड के कारण कम था, और 13% 2019 का। चलिए next question, GDP growth rate of India, तो ये बताएं, एसबीआई इको रैप ने अभी अभी बताया है कि भारत का जीडीपी ग्रोथ रेट कितना होगा। तो एसबीआई का ये कंपनी है इको रैप, जो कि बताता है कि हम लोग किस तरह से परफॉर्म कर रहे हैं। Very good. UNCTAD Geneva 1964, excellent excellent. Today is international mother's mother tongue language day है ना, ठीक है। तो आपका जो भी मातृभाषा होगा उसके बारे में बताएंगे। ये थोड़ा अजीब नहीं लगता है, जैसे मान लीजिए कि if my father is Hindi speaking, if my mother is Bengali speaking, तो मेरा मातृभाषा बंगाली होना चाहिए मम्मी का, है ना। लेकिन हमको क्या बोलना पड़ेगा, मातृभाषा मेरा हिंदी है, क्योंकि वो फादर के साइड से बोलना है। तो इसमें मातृभाषा है लेकिन बोलना फादर के साइड से, ये नहीं समझ में आता है। जिस दिन इतना भारत में हो गया उस दिन तो ये यूएस को चाइना, बच्चे ये पूरे दुनिया का है। चलिए, तो ये 8.8 है, आप लोग जानते हैं 8.8 अभी अभी हम लोगों ने डिस्कस किया है कि एसबीआई का कंपनी है इकोरैप, जो कि बोल रहा है कि 2022 में 8.8 रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सुरजीत सेन गुप्ता, हाँ इनका निधन हो गया है, तो ये एक स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, ये किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है आप बताएं। सुरजीत शॉन गुप्ता बताएं जल्दी से। He is related to football, ठीक है। He was 71 और ये मोहन बगान में जीत चुके हैं, ईस्ट बंगाल में खेले हैं, मोहम्मडन स्पोर्टिंग में खेले हैं, और एशियन गेम्स जो कि बैंकॉक थाईलैंड में हुआ था वहां पे ये ब्रॉन्ज मेडल टीम विजेता के एक पार्टनर भी रह चुके हैं। चलिए, अच्छा आपको मैथिली है, छे छा, बढ़िया। तो करियर काउंसलिंग वर्कशॉप परामर्श ये कहाँ पे हुआ है? करियर काउंसलिंग कहाँ के बच्चों को दे रहे हैं? अच्छा, सूर्यकांत जी का मगही है, ठीक है, मगही, मैथिली है ना, भोजपुरी, भोजपुरी इज, देखिए लैंग्वेज और डायलेक्ट में एक अंतर है, आप लोग को आज यही समझा दें। लैंग्वेज जो है वो वो होता है जिसका स्क्रिप्ट है। मान लीजिए कि हिंदी, इसका स्क्रिप्ट है देवनागरी, गुज, फिर पंजाबी स्क्रिप्ट है गुरुमुखी, तो जिसका इंग्लिश, रोमन है ना, तो ये लैंग्वेजेस है। और डायलेक्ट वो होता है जिसका कोई स्क्रिप्ट नहीं है, ठीक है। अब जैसे कि भोजपुरी, मगही, ये सब का स्क्रिप्ट नहीं है, मैथिली का है, समझ में आया? तो बिल्कुल आप लोग सही बता रहे हैं कि ये जो है राजस्थान, इसका आंसर हो जाएगा। मारो राजस्थान, खंबा गणी, आओ पधारो मारे देश, है ना। तो यहाँ पे बीकानेर डिस्ट्रिक्ट में राजस्थान में करियर का काउंसलिंग हो रहा है, आप लोगों को करवाना है तो वहां जाने की जरूरत नहीं है, I am here for that, ठीक है, मैं आपका करियर काउंसलिंग कर दूंगी फ्री ऑफ कॉस्ट। फेथ 2035, फेथ 2035 क्या है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि अभी हम बस आपको ये क्वेश्चन और आंसर बताएंगे और फिर आपको धीरे धीरे पता चलेगा, इतना बार न्यूज में आएगा कि आपको डिटेल पता चल जाएगा। चलें, आसामीज लैंग्वेज भी है, वेरी गुड। टोटल भारत में 22 लैंग्वेजेस को लैंग्वेज का मतलब वो, वो दिया गया है प्रेस्टीज, और ये शेड्यूल नंबर 8 में है, बहुत बार बता चुके हैं। पहले 14 लैंग्वेजेस थे, फिर जुड़ते गए और 8 जुड़ के अब आज के दिन में 22 लैंग्वेजेस हैं। FAITH, Federation of Association in Indian Tourism and Hospitality, ठीक है। तो ये बेसिकली फेथ जो है वो हमारे भारत में टूरिज्म को बढ़ाने के लिए, और जब कोई आए तो उसको ऐसे ही कमेंट नहीं मारना है, उनको अतिथि देवो भव समझ के उनको और प्रोत्साहित करना है कि हमारा देश बहुत अच्छा है, आप हमारे देश में आए। इसके लिए फेथ शुरू किया गया है। 2035 तक का यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन कंटेनिंग गोल्स रखा गया है कि हम लोग 75वां जो अमृत महोत्सव मना रहे हैं उसके तहत हम लोग अपने देश में अतिथि देवो भवा का पालन करें। चलिए next question, Which country will become the first country to adopt India's UPI payment? तो कौन सा देश है जो कि भारत का यूपीआई पेमेंट ले रहा है, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस ले रहा है। ये कौन सा कौन सा है? ब्रिज भाषा है आपका, ठीक है। चलें तो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? हम्म तो ये है नेपाल। नेपाल जो है वो हमारा पेमेंट अडॉप्ट कर रहा है। Clear guys? Next question, Ranji trophy में कल हम बता चुके हैं, रणजी ट्रॉफी जो कि क्रिकेट का होता है, अगर कोई रणजी भी खेल ले तो कुछ लोग तो इसको आईपीएल से भी ज़्यादा सुप्रीम मानते हैं, भले पैसा कम है लेकिन टैलेंट ज़्यादा है इसमें। तो रणजी ट्रॉफी में कितने टीम हैं? रणजी ट्रॉफी में टोटल 38 टीम्स हैं। कितने हैं? 38 टीम्स हैं रणजी ट्रॉफी में। 57 मैचेस होंगे लीग फेज में, और उसके बाद के जो मैचेस होंगे वो आईपीएल मैचेस के बाद होंगे जो कि नॉकआउट होते हैं। ये सवाल भी पूछा जाता है कि आईपीएल किस टाइप का मैच है, नॉकआउट है या जितने भी टाइप के मैचेस होते हैं, तो लीग मैचेस होते हैं उसके बाद नॉकआउट होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट में आप बताएं विच कंट्री जो है has close its tier 1 investor visa route. तो ये कल हम बता चुके हैं कि कौन सा ऐसा देश है जिसने कहा है, अभी रैपिड रिवीजन है, अब क्वेश्चन आंसर कुछ नहीं, rapid revision, do like the session and share the session.
Yes, so this is United Kingdom. United Kingdom जो है, हाँ, यूनाइटेड किंगडम क्या कर रहा है, ये टायर वन इन्वेस्टर वीजा को बंद कर चुका है क्योंकि ये नहीं चाह रहे कि अभी इनके देश में ज़्यादा से ज़्यादा लोग आए। टायर वन इन्वेस्टर वीजा ये बंद कर चुके हैं due to some security issues. Next question, which country has announced to withdrawal from Mali after 10 years? तो माली से ये लोग निकलने का बात कर रहे हैं और ये लोग कह रहे हैं कि माली से 10 साल बाद अब ये देश माली को छोड़ देगा। अगर आप जानते होंगे तो बारबाडोस भी अभी यूनाइटेड किंगडम की जो रानी थी मलिकाए, ठीक है, तो वो अब हट चुकी है और Barbados has become a republic. तो ये माली से हटने का बाद जो है वो फ्रांस कर रहा है, अब माली में ये नहीं रहेंगे और ये फाइटिंग अगेंस्ट जिहादिस्ट इंसर्जेंसी के बाद ये बात अनाउंस किया गया है। वहाँ पे माली में गवर्नमेंट कहाँ का है, जुंता गवर्नमेंट है। कौन से बैंक ने बोला है कि world's first bank to set up, world's first bank to set up to set up in the metaverse, ठीक है। तो ये क्या सवाल है, ये पूछा जा रहा है कि मेटावर्स में दुनिया स्थापित दुनिया स्थापित करने वाला पहला बैंक कौन सा है? दुनिया में दुनिया स्थापित करने वाला नहीं, स्थापित करने वाला दुनिया का पहला बैंक कौन सा है मेटावर्स में दुकान स्थापित करने के लिए? तो ये आप जानते हैं जेपी मॉर्गन है, ठीक है। आईपीएल तो पैसा लूटने का जरिया बन गया है, अच्छा ओके ठीक है, है ना। तो यहाँ पे आप देखें ये जो है इसका आंसर हो जाएगा JP Morgan. Digital age, who has been the author of dignity in the digital age? ये कल हम बता चुके थे कि ट्रोलिंग होता है बहुत ज़्यादा आजकल, कोई भी कुछ भी नेट पे जाके लिख देता है, किसी भी फेसबुक पे कमेंट कर देता है, तो ये सब जो है एक काइंड ऑफ क्राइम ही है। तो dignity in a digital age, making tech work for all of us. अब कोई नया नया, कोई मान लीजिए कि कोई घर में कोई औरत है और वो नया नया कुछ सीख रही है, तो मम्मी और दादी लोग का क्या गलती होता है, वो लोग ना गलती से कुछ भी अपलोड कर देती हैं, तो उस पर अगर कोई ट्रोलिंग कर दे तो फिर उनका वो मोटिवेशन ही कम हो जाएगा। One example I am giving you. So to cross check that a book has been written, और ये किताब किसने लिखा है, रो खन्ना जी ने ये किताब लिखा है कि ये लाइफस्टाइल जो हमारा है किसी को भी उठ के कुछ भी बोल देने का, इसको हम लोग को बंद करना पड़ेगा। असम राइफल के बारे में ये सवाल है, किस बैंक ने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है, किसके साथ, असम राइफल के साथ, ताकि ये central central force salary package के लिए सेंट्रल फोर्स सैलरी पैकेज। तो असम राइफल को जितना भी सैलरी, पेंशन और जो भी अलायंस है वो इस बैंक के तहत मिलेगा। जब आप लोग भी सरकारी नौकरी में जाएंगे तो आप लोगों को पता चलेगा कि आप लोगों को पर्टिकुलरली किसी बैंक में अपना अकाउंट खोलना पड़ेगा। मान लीजिए आपका जो भी डिपार्टमेंट है वो एसबीआई से रिलेटेड है तो वो आपका सैलरी डायरेक्टली एसबीआई में जाएगा, इस तरह से। क्लियर है? तो ये देखिए बैंक ऑफ बड़ौदा है, बैंक ऑफ बड़ौदा ने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है असम राइफल्स के साथ कि वहां पे ये सेंट्रल फोर्स सैलरी पैकेज मिलेगा। Clear guys? Very good. शहीद दिवस कहाँ के सीएम ने कहा है कि 15 फरवरी को हम लोग शहीद दिवस के रूप में मनाएंगे। Answers I am not getting up to mark means you are not giving me the answers guys. What is the reason? Session को लाइक करिए पहले, ठीक है, एक सेकेंड रुक जाइए, लाइक कीजिए। उसके बाद अगर कोई ऐसा फ्रेंड है, कोई ग्रुप है जहां पे एग्जाम की तैयारी हो रही है, किसी भी सरकारी एग्जाम की तैयारी हो रही है, bank, SSC, defence, teaching, engineer, तो आप उस सेशन को, इस सेशन को वहां तक पहुंचाएं। आप एक पुलिया का काम करें, जैसे कि प्राइम मिनिस्टर जो है प्रेसिडेंट और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के बीच में पुलिया का काम करते हैं, आर्टिकल नंबर 75। तो आप लोग भी उस पुलिया का नाम काम करें और उस स्टूडेंट को मेरे तक पहुंचाएं और मुझे उस स्टूडेंट तक पहुंचाएं, ठीक है। तो शुरू शुरू उठते ही नोबल काम शुरू हो गया। और नेक्स्ट थिंग ये है कि कमेंट में आंसर दे, आ रहा है या नहीं आ रहा है, that is not the matter. First है कि आंसर आपको देना ही देना है। तो शहीद दिवस हम लोग मना रहे हैं, क्यों मना रहे हैं बिहार में? बिहार में शहीद दिवस इसलिए मन रहा है क्योंकि 34 फ्रीडम फाइटर जो कि killed by police, Tarapur town है मुंगेर में, 90 साल पहले 34 फ्रीडम फाइटर को पुलिस ने मार दिया था। और ये बात हुआ था जब हम लोगों ने जालियांवाला बाग के खिलाफ आवाज उठाई थी, ठीक है। तो इस कारण से ये हम लोग मना रहे हैं। चलें, अब थोड़ा सा रिवीजन सेशन है तो थोड़ा स्पीड में होगा। चेल्सी ने क्लब फुटबॉल चैंपियनशिप जीत लिया है, हरियाणा ने मेंस श्रेणी में, और तमिलनाडु और केरला, सॉरी तमिलनाडु केरला में I also go, तो याद रखिएगा केरला का लैंग्वेज जो है वो मलयालम है, तमिलनाडु का जो लैंग्वेज है वो तमिल है, है ना। हाँ हाँ बच्चे दे रहे हैं आप आंसर, जो नहीं दे रहे उनके बारे में बोल रहे हैं। तो ये देखिए नेशनल वॉलीबॉल चैंपियनशिप केरला ने विमेन में जीता है और हरियाणा ने मेन में जीता है। अमेरिका और बांग्लादेश अपना नया एक्सरसाइज कर रहे हैं जिसका नाम है कोप साउथ 22, ठीक है। फेथ, फेथ क्या है? Federation of association in Indian tourism and and hospitality. Hospitality का मतलब जब आओ भगत जिसका किया जाता है वो है। तो 2035 तक हम लोग ये विजन रखें कि हम लोग भी नंबर 1 देश होंगे टूरिज्म में।
जी अशोक कुमार जी जो हैं वो पहली बार ये पोस्ट बना है भारत के नेशनल मैरीटाइम सिक्योरिटी कोऑर्डिनेटर है कि अगर समुद्र में कुछ भी हो रहा है तो वो जाके सीधे एनएसए नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर के सेक्रेटेरिएट में ये बात पहुंचाएंगे, जो कि है अजीत डोभाल जी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है dignity in a digital age. तो आप लोग को सोच समझ के मैसेज करना है, मुझे भी कभी कभी मैसेज आ जाता है तो ऐसे नहीं, as a student you behave, as a officer you behave, as an aspirant don't troll anyone. If you don't like the thing just means you can walk out, है ना। तो dignity in a digital age, making tech tech work for all of us, ये किताब लिखा गया है रोह खन्ना द्वारा। वाटर टैक्सी सर्विस शुरू किया गया है मुंबई में। आरबीआई ने कहा है NBFCs, non banking financial companies को, जो कि बैंक नहीं होते लेकिन बैंक का काम करते हैं, वो भी लोन लेते हैं और वो भी जो है डिपॉजिट एक्सेप्ट करते हैं, लोन देते हैं, तो लेकिन इनका रेट जो है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होता है। और आरबीआई ने कहा है कि इनको भी एनपीए, नेशनल जो एनपीएस जो होते हैं नॉन परफॉर्मिंग अकाउंट्स, तो जो इनको लोन वापस नहीं दे रहे हैं उसके तहत इनको क्या करना पड़ेगा, नया अपग्रेडेशन नॉर्म्स लाना पड़ेगा। केरला में फर्स्ट, हम हट जाते हैं इतना सुंदर साइट के बीच से, तो केरला में first caravan park to come up in Vagamon, है ना। तो ये जो है ये पार्क है, वैगामोन इसका नाम है, और यहाँ पे कैरावैन शुरू होगा अगर आपको भी जाना है, जैसे नहीं हीरोइन लोग के पास अपना वो वैनिटी वैन होता है उस टाइप का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जेबी मॉर्गन बोल रहे हैं कि ये जो मेटावर्स का दुनिया है, जो कि अभी अभी पूरा अच्छा से समझ में नहीं आया है कि क्या है, हम लोग भी कितना ज़्यादा कुछ देखिए ट्रैवल किए हैं, Palaeolithic age, Mesolithic age, Neolithic age, फिर आपका इंडस वैली सिविलाइजेशन, उसके बाद ऋग वेदास, फिर लेटर वेदास, उसके बाद सोलह महाजनपद, सोलह महाजनपद के बाद इतने सारे डायनेस्टीज, मौर्य, गुप्ता, और फिर finally Britishers and all, now we have come to metaverse. तो मेटावर्स की दुनिया में पहला दुकान लगाना वाला जो बैंक है ये है जेबी मॉर्गन। कर्नाटका बैंक को तीन तीन बैंकिंग टेक अवार्ड मिला है, लेकिन अगर बैंक ऑफ बड़ौदा का बात किया जाएगा तो उसको आईबीए द्वारा, इंडियन बैंक एसोसिएशन द्वारा बेस्ट टेक्नोलॉजी बैंक का अवार्ड मिला है। शाहरुख खान जो है ब्रांड एम्बेसडर बन गए, ये थोड़ा हम रिवाइज करवा रहे हैं। गेमिंग ऐप ए टू थ्री है, शाहरुख खान को देख लीजिए, बहुत सारे फैंस हैं यहाँ पे शाहरुख खान के। उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम शुरू किया है फॉर एजुकेशन ऑफ एडल्ट। तो घर में जितने भी बूढ़े या बूढ़े नहीं, मतलब जो लोग अब बड़े हो चुके हैं लेकिन उन्होंने टाइम पे एजुकेशन नहीं प्राप्त किया है, उनके लिए ये बहुत ज़्यादा लाभदायक है। पाँच साल का इसमें एस्टिमेट बजट लाया गया है एक हज़ार सैंतीस करोड़।
कन्नड़ के राइटर एंड पोएट है चिन्नावेरा कान, कानावी, इनका निधन हो चुका है। उसके बाद ट्विटर ने टाई अप किया है पेमेंट पेटीएम के साथ टिप्स फीचर के लिए। तो ट्विटर जो है वो कह रहा है कि guys if you want to pay someone, जैसे मान लीजिए आप हमको ट्विटर पे फॉलो कर रहे हैं, कोई फ़ायदा नहीं है, क्यों? क्योंकि मैं ट्विटर पे हूँ ही नहीं। तो लेकिन फॉर एग्जाम्पल और आपको मुझे पैसे देने हैं तो आप टिप्स के थ्रू भी दे सकते हैं। चलिए next question, Jio platform picks 25% stake in US based tech startup two platform. तो देखिए क्या हो रहा है कि अमेरिका का एक स्टार्टअप है जिसका नाम है टू, टी डब्ल्यू ओ टू, तो जियो ने उसका 25% स्टेक खरीद लिया है। इंडिया का होलसेल इन्फ्लेशन कल हम बताए थे, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स और होलसेल प्राइस इंडेक्स, तो हमारा जो है ये डिक्लाइन हो चुका है, यानी कि होलसेल में महंगाई घटी है 12.96%। नारकोटिक्स ब्यूरो, ये जो ये आर्यन खान वाला केस हुआ था, समझ गए ना, तो यहाँ पे डा, डार्काथॉन 2022 शुरू किया गया है, डार्काथॉन, ठीक है। लद्दाख में एक स्कीम शुरू किया गया है डिफरेंटली एबल पीपल के लिए, दिव्यांग लोगों के लिए, और इसका नाम है Ladakh autonomous autonomous hill development council, और ये कहाँ पे? लेह में है, एल ए एच डी सी। तो ये सिर्फ दिव्यांग लोगों के लिए, इसको याद रखिएगा। एयरफोर्स मैंने ज्वाइनिंग क्यों नहीं ली? क्योंकि मुझे आप लोगों को पढ़ाना था। चलिए क्वेश्चन का आंसर दीजिए। वॉलीबॉल, देखिए इस सेक्शन नंबर टू के क्वेश्चन आंसर ऐसे हैं। वॉलीबॉल मेन श्रेणी में किसने अवार्ड जीता है, जल्दी से बताएं। अभी अभी हमने बताया है। देखिए हम ऐसे नहीं कर रहे कि हम क्वेश्चन आंसर पूछ रहे हैं, हम पहले आपको आंसर बताते हैं, फिर आपको टाइम देते हैं ताकि आप ये दिखाएं कि आपको कुछ टाइम बाद भी चीज़ें याद रहती हैं, और फिर जब आप आंसर दीजिएगा इसका तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत ज़्यादा बूस्ट अप हो जाएगा। चले बढ़िया, तो मेन श्रेणी में हरियाणा और विमेन श्रेणी में क्या हो जाएगा? विमेन श्रेणी में हो जाएगा केरला। दोनों ने किसको हराया है? इंडियन रेलवेज को हराया है। तो अगर आप लोग भी, आप में किसी स्पोर्ट्स को लेके जज्बा है और आप लोग को नौकरी लग जाती है, तो guys you are getting a very good platform to represent your talent. For example if you are going into BSF या कोई भी सर्विसेज में आप जाते हैं, तो आप में अगर क्रिकेट खेल रहे हैं तो आप रणजी को भी रिप्रेजेंट, रणजी में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं अपने आप को। तो सरकारी नौकरी जो है वो एक शील्ड है, you know you get an umbrella, जहां पे अब आप सोच सकते हैं, अब आपके पास जमीन में पैर रखने के लिए जगह है। चलिए next question, COP COP south 2022, COP south 2022 जो है वो क्या है?
हाँ सही बात है, सब exactly Om Prakash you are right. Cope South 2022 जो है ये एयर एक्सरसाइज है और ये कहाँ हो रहा है? तो ये बांग्लादेश में हो रहा है और बांग्लादेश के साथ कौन कर रहा है? तो यूएसए कर रहा है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्विटर ने टिप्स फीचर शुरू किया है ताकि आप अपने कॉन्टैक्ट्स, जो भी आप ट्विटर में जिसको भी फॉलो कर रहे हैं, जो भी आपके कॉन्टैक्ट्स हैं, उनको आप पैसे भेज सके ज़रूरत के टाइम पे। तो ये टिप्स फीचर किस किस जो यूपीआई पेमेंट है उसके साथ शुरू किया गया है, इंटरफेस के साथ, तो दैट इज पेटीएम के साथ शुरू किया गया है, है ना। चिन्ना वीरा कन्नावी एक नोटेड पोएट हैं, किस लैंग्वेज के पोएट हैं, कौन सा लिटरेचर ये लिखते हैं? बंगाली, कन्नडा, तमिल या Assamese? Malayalam is of Kerala, Malayalam जो है वो केरला का है, तमिल तो तमिलनाडु का है, तेलुगु इज फॉर पहले आंध्र प्रदेश, अब तेलंगाना ज्यादा रेलेवेंस होगा उसका, है ना। तो आप बताएं आंसर जल्दी से। ये है कन्नडा, कन्नडा, ओके। आप लोग के भी कोई साउथ के फेवरेट हीरो एक्ट्रेस वगैरह होंगे तो बताइएगा। बहुत सारे बच्चे काम सुनते हैं, अल्लू अर्जुन बोलते हैं, मुझे दलकी और सलमान ठीक लगते हैं, और एक पल्लवी है तो वो वो भी अच्छी लगती हैं, ठीक है। उन दोनों का एक मूवी भी है काली। खैर हाँ, अभी मैंने बागी थ्री देखा नहीं है, मैं देख के आप लोगों को बताऊंगी। बहुत लोगों ने मुझे रिकमेंड किया है, कुछ लोगों ने मना भी किया है, ठीक है। हाँ अच्छा, Lucky Sharma, yes you are lucky. देखिए तो who has been authored a book, किताब लिखा गया है, इसका नाम है human, how the United States abandoned peace and reinvented war. तो ये खिलाफ में ये किताब है कि किस तरह से इन लोगों ने जो शांति है उसको हटाकर और फिर से वॉर शुरू करवा दिया। अभी तो वॉर का बात अब चल ही रहा है। देखिए एक बात याद रखिएगा, जर्मनी भी नाटो देश है जिसका कैपिटल है बर्लिन। तो अभी बार बार सवाल आता है कि जर्मनी किसको सपोर्ट करेगा, क्योंकि Germany is generally anti alliance of US, लेकिन ये रशिया को सपोर्ट करेगा कि नहीं। जन अभी देखा जा रहा है कि जब वेपन का सप्लाई था तो इसने रशिया को वेपन यानी कि हथियार नहीं दिया है, लेकिन जर्मनी भी फंसेगा क्योंकि इसका जितना गैस का सप्लाई होता है वो रशिया से आता है। अभी रशिया को सपोर्ट नहीं करेगा, रशिया इसका गैस पाइपलाइन बंद कर देगा, फिर जर्मनी को मार्केट में उतरना पड़ेगा और गैस के, को खोजना पड़ेगा कि कहाँ से गैस लेंगे। तो अब कोई भी कंट्री बहुत ज़्यादा पैसा अपना बोली लगा सकता है क्योंकि जो है गैस अब इसके पास नहीं है। आप समझ रहे हैं ना, गैस गाड़ी में लगता है, उसके बाद खाना बनाने में लगता है, तो ये जर्मनी अब आएगा दुविधा में। ये सब हो रहा है क्योंकि यूक्रेन जिसका कैपिटल है कीव, जो कि मॉस्को से दो घंटे की दूरी पे है, मॉस्को रशिया का कैपिटल है, and Russia is about to attack Ukraine because Ukraine Ukraine is trying to be the part of NATO North Alliance Treaty Organization and which is headed by US and UK, these countries, and Russia will never accept its own disintegrated member, क्योंकि रशिया का 1991 में डिसइंटीग्रेशन हुआ था और उससे जो टूटे हैं बहुत सारे देश, जैसे कि टुक टुक देश टूटे हैं, Turkmenistan, Uzbekistan, Kazakhstan, Tajikistan and Kyrgyzstan and Ukraine. तो इस तरह के जो देश टूटे हैं, रशिया नहीं चाहेगा कि ये देश जाकर नाटो के अलायंस बन जाए। खैर देखेंगे क्या होगा। तो अभी अभी इसमें किताब लिखा गया है सैमुअल मॉन द्वारा, याद रखिएगा आप। हाँ जी, इसका आंसर बताएं, सबको क्यों पता है। यूक्रेन संकट में तो है ही। हाँ अच्छा, बागी फोर में खुद किडनैप होगा। अच्छा थैंक यू, क्या नाम है इनका, अभिनेश सिंह जी। गाइज आप लोगों ने सारा कमेंट्स मुझे दिखता है, लेकिन आपको पता है ना कि इतना ज़्यादा कुछ होता है इसलिए आई कांट डिस्कस इट, क्योंकि टाइम क्यों वेस्ट करें आप लोगों का, सही बात है। तो देखिए यहाँ पे हम ये भी नहीं बोलते हैं कि एक बार भी नहीं बोलते हैं कि वाई तीन सौ बत्तीस कोड यूज़ करने पे आप किसी भी बैच में एनरोल हो सकते हैं, आई डोंट से दिस. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है इसका आंसर क्या है, इसका है शाहरुख खान, आप लोग के फेवरेट है या नहीं। I am not into very much fan of Shahrukh Khan. When I was kid तो मुझे शाहरुख खान से ज़्यादा सलमान खान अच्छे लगते थे, पर अब वो भी ठीक ही है, मतलब सब ठीक ही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ, ऑपरेशन परिवर्तन कि हम लोग अफीम का खेती नहीं करेंगे, ठीक है, हम तो ऐसे भी नहीं कर रहे हैं, आप लोग भी मत करिएगा। तो अफीम का खेती बंद करने का बात हो रहा है आंध्र प्रदेश में, जब दो लाख केजी अफीम कैनबीज बरामद हुए हैं आंध्र प्रदेश से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन के न्यू चेयरमैन कौन बने हैं, तो ये बताइएगा आप लोग कमेंट सेक्शन में जल्दी से। तो इनके जो बने हैं इनका नाम है संजय, संजय श्रोत्रिया, संजय श्रोत्रिया जो हैं वो यहाँ पे बन गए हैं, ठीक है। तो डिफरेंटली एबल पीपल के लिए कहाँ पे ये स्कीम शुरू की गई है, कुंसियोम्स, कुंसियोम्स, हाँ वही ना, बागी देख के या फिर एक ये टाइगर जिंदा है देख के तो लगता है कि सलमान खान खुद, सलमान खान खुद ही जाके आई आई एस, आप लोगों के साथ बोलते बोलते ना हम कंफ्यूज जाते हैं, आईएसएस जिसको डैश भी कहते हैं उसको हरा देगा जाके, ठीक है। तो ये लद्दाख है, लद्दाख डिफरेंटली एबल पीपल के लिए है। थर्ड क्वार्टर फाइनेंशियल ईयर 2022 में एसबीआई क्या बोल रहा है, कितना रहेगा भारत का जीडीपी ग्रोथ रेट? इको रैप ने 8.8 बोला है, कंफ्यूज मत कीजिएगा, that was eco rap, that was SBI का इको रैप।
8.8 परसेंट और एसबीआई ने क्या बोला है? 5.8 परसेंट बोला है। किस किस समय के लिए? Third quarter of financial year 2022। Next question है, 2008 में अहमदाबाद में सीरियल बॉम्ब ब्लास्ट हुआ। अगर आप न्यूज़ देखते हैं तो अभी बहुत सारा इसमें कंट्रोवर्सी चल रहा है और बहुत सारे लोगों की मौत हुई है। तो इस कारण से कुछ लोगों को उम्र कैद की सज़ा दी गई है और कुछ लोगों को यहाँ पे फांसी की सज़ा दी गई है। I am asking you कि डेथ सेंटेंस जो है वो कितने लोगों को दी गई है, और आप ये भी बताएंगे कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत सारा पार्डनिंग पावर है प्रेसिडेंट का, तो प्रेसिडेंट कितने तरह से पार्डनिंग दे सकते हैं, जैसे कि रेमिट है, फिर एक तो पूरा प्रॉपर पार्डनिंग है, तो इस तरह से बहुत सारा तरह का पार्डनिंग पावर्स है, माफ करने का तरीका, तो आप बताएंगे, ठीक है। यूक्रेन सही है या रशिया, हम क्या ही बताएं, I am very I am no one to say about this, है ना। जब तक डिटेलिंग नहीं पता चलेगा हम क्या ही बता सकते हैं, जब हमारा पूरा देश ही नहीं बोल रहा है तो मैं क्या ही बोलूँ। तो लीग स्टेज ऑफ रणजी में कितने टीम रहेंगे? अड़तीस टीम रहेंगे, आपको पता है। टीयर वन वीजा रूट ने अभी बंद कर दिया है कि ये इन्वेस्टर्स का वीजा नहीं अभी देंगे, रिन्यू नहीं करेंगे, और ये है यूनाइटेड किंगडम्स। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यूएस डॉलर आठ बिलियन मार्च में किसने आईपीओ रिलीज किया है, करेंगे इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, ये आज हम लोगों ने डिस्कस किया है, जल्दी से बताइए। देखिए मेरा मोटिव यही है ना कि अगर आप लोग बीस क्वेश्चन भी पढ़ रहे हैं तो रटा जाए यार, बीस क्वेश्चन रटा जाए। अब ये कि मतलब नींद में भी कोई पूछे तो तुम बोलो हाँ एल आई सी, एल आई सी, इसका आंसर एल आई सी है, ठीक है। तो that is the motive कि दोबारा आपको कहीं और current affairs पढ़ना, रीड, रिवाइज, पीडीएफ भी आप लोग मांगते हैं ना, तो frankly as a student if I say कोई कोई मतलब नहीं है, यहाँ पे आपको याद हो जाएगा। क्या करिएगा पीडीएफ का, बोलिएगा रिवीजन का बात तो हर सैटरडे को हम रिवाइज करवा ही देंगे, बोलिएगा मंथली रिवीजन का बात तो हर महीने में एक दिन हम आर के हजार क्वेश्चन रिवाइज करवा ही देंगे। What will you do of that things? Only collecting material. ज्यादा मटेरियल वो मत बनाओ, स्टॉक मत बनाओ, देख के फिर लगेगा कि यार कितना पढ़ना है। आराम से पढ़िए, थोड़ा थोड़ा पढ़िए, हो जाएगा। उतना भी एकदम ज्ञानी इंसान नहीं मांग रहा है सरकारी नौकरी, उसको भी पता है कि अभी अभी बच्चा जो है, जो प्रिया मैम बोलती है ना लल्ला टाइप का, अभी ग्रेजुएट हुआ है, इसको कितना ही पता होगा, थोड़ा बहुत पूछेगा, हो गया काम खत्म। बस रेगुलर रहिएगा, ठीक है। तो राकेश गंगवाल जो हैं उन्होंने रिजाइन कर दिया है इंडिगो से, ठीक है। माली को दस साल बाद छोड़ना, कौन सा देश छोड़ा है?
अरे वर्ल्ड वॉर कहाँ से होगा यार, सब कोई बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है। अब देखो तुम लोग बचपन में ऐसे जाके कोई भी मैटर कर देते थे, हॉकी लेके लड़ना मरना शुरू कर देते थे, लेकिन अभी कोई तुमको बोले कि यार चलो चलो मैटर हो गया, मैटर हो गया, चलो आ जाओ बाइक निकालो, तो नहीं जाओगे ना, क्योंकि अब मेच्योर हो गए हो, तो सारा देश जो है मेच्योर हो चुका है। चलिए नेक्स्ट है फ्रांस, इसका आंसर फ्रांस है। उसके बाद न्यूक्लियर वेपन फेस, ये कह रहा है ये देश कि भाई अगर हमको लगेगा कि पश्चिम देश जो है हमसे हमको खतरा है, हम पे कोई वेपन चला देगा, तो पहले ही अनाउंस कर दिया कि हाँ, जैसे हवा नहीं बजाया जाता है, छोटा सा बच्चा जिसको पता है कि वो पिटने वाला है वो पहले ही हवा मचा देगा, अरे मेरा कॉन्टैक्ट ये वो। तो वैसे ही बेलारूस जो है उसने बोल दिया है कि हम न्यूक्लियर वेपन को यूज करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बीस हजार रुपए हर किसान को देंगे हर एकड़ के लिए। तो ये जो बीस हजार रुपए हैं ये बताएंगे आप लोग कि ये किस स्टेट या यूटी बोल रहा है कि हर किसान को हम देंगे पर एकड़, ये दिल्ली बोल रहा है, ठीक है, बीस हजार रुपए दिल्ली कह रहा है। French Polynesia is an overseas collectivity of France located in which continent? तो फ्रेंच पोलिनेशिया जो छोटा छोटा आर्चिपेलागो है काइंड ऑफ, तो ये ओशियानिया देश में है। अब आप बोलिएगा ओशियानिया कहाँ है मैम, तो एशिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में वो जो समुद्र है ना बीच में, तो उसी को हम लोग ओशियानिया कहते हैं, ठीक है। तो ये दैट इज ओशियानिया, क्लियर है गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने अडॉप्ट किया है डिजिटल वर्क प्लान 2022। तो हम लोग जो है डिजिटली विकसित होने का बात कर रहे हैं, 2022 का ये प्लान है। ये किस ब्लॉक के साथ किया है, यानी हम लोग किस समूह के साथ इसको करने वाले हैं, तो ये साउथ एशियन देश के साथ करने वाले हैं, जिसमें 10 साउथ एशियन देश हैं और ये कौन से हैं, एशियन हैं, क्लियर है, एशियन, ठीक है। यूपी में इलेक्शन कौन जीतेगा आपको भी पता है, अभी देख ही रहे हैं आप लोग, रुझान क्लियर कट है, उसमें कोई डाउट उसमें है नहीं। चलिए अब now I am not supporting anyone, but what I am, मतलब जो हमको दिख रहा है वो हम बता रहे हैं। आई यूपी में कौन सा हम वोट डालने जा रहे हैं, है ना, मेरे पास तो यूपी का वोटर आई कार्ड भी नहीं है। अब बताएंगे कि ट्रॉपिकल स्टॉर्म आया है जिसके कारण लैंडफॉल हुआ है तीन साउथ अफ्रीकन कंट्रीज में। तो ये जो है साउथ अफ्रीका में जो इतना बड़ा तूफान आया है, उस तूफान का नाम क्या है? एना, एनाबेला, ठीक है। चले तो अब आप बताएंगे कि सबसे ज्यादा इस्पात की खेती, इस्पात की खेती नहीं होती है, उत्पादन होता है। इस्पात की खेती होगी तो हम लोग को हटाकर सब इस्पात उगा दिया जाएगा, स्टील होता है इस्पात। तो ये देखिए चाइना है, है ना, चाइना, यस। ब्रॉन्ज क्या होता है? Bronze is copper plus tin, याद रखेंगे। ब्रॉन्ज इज, ब्रॉन्ज आप समझते हैं एलॉय है, कॉपर, कॉपर एटॉमिक नंबर क्या हो जाएगा इसका, 29 हो जाएगा, है ना, और टीन, ठीक है। तो इस दोनों को मिला के ये एलॉय हो जाएगा। अब आप बताएंगे कि हम लोगों ने हॉकी में, विमेन हॉकी में एशिया कप में कौन सा स्थान प्राप्त किया है, विच स्थान, कौन सा स्थान <clears throat> हम लोगों ने प्राप्त किया है।
हाँ, तो हम लोगों ने तीसरा स्थान प्राप्त किया है। हुआस्वांग, ये किसी किसी का फेवरेट देश भी हो सकता है, दैट वाज अ व्यंग, ठीक है। तो हुआस्वांग बारह मिड रेंज बैलिस्टिक मिसाइल, तो ये नॉर्थ कोरिया का है। किम जोंग योंग अपना ही पर्सनालिटी है ना उनका, मतलब पूरे देश में कहर बना के कोई रखे पूरे दुनिया में, तो उनका पर्सनालिटी गजब ही है, सही है। Geological Survey of India has approved to set up India's first geo park. तो हम लोगों ने जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, भूगर्भ शास्त्र जिसको कहते हैं जियोलॉजी को, तो इन्होंने कहा है कि जियो पार्क ये बनाएंगे। और ये जियो पार्क किस जगह पे बना रहे हैं बच्चे आंसर दो, बच्चे मन के सच्चे, कल ही बताएं, कल नहीं सैटरडे को बताएं, कल तो मैराथन था, है ना। तो ये मध्य प्रदेश है, ठीक है, कहाँ पे है? मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेथ पेनाल्टी रिपोर्ट जो है, हम लोग कितने लोग को फांसी दे रहे हैं, ये रिपोर्ट कौन जाहिर जारी करता है, जाहिर करता है? जो सात आठ बच्चे लाइक नहीं किए सेशन को, बच्चों लाइक कर दो सेशन को, फ्री में है लाइक करना। हाँ, तो यह है national law university. National law university जो है वो डेथ रिपोर्ट पेनाल्टी जारी करता है भारत में। मदासा फोर्टिस, मदासा फोर्टिस जो है ये अभी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में, I will explain one day कि क्यों न्यूज़ में है। तो ये आप बताएं कि कौन से कंट्री में पहले, यह है इसराइल में। इसराइल में हमास ग्रुप है जो कि पैलेस्टाइन को सपोर्ट करता है, ये सब आप लोग जानते ही होंगे। हाँ, नैनी एआई, तो अब क्या करेंगे ये टू मॉनिटर एम्ब्रियोज, जब आ, कोई औरत प्रेग्नेंट होती है, उनको बच्चा होने वाला है, तो वो जानना चाहती है ना कि मेरा एम्ब्रियो, मेरा बच्चा जो है वो किस टाइप का है, वो डेवलप कर रहा है कि नहीं, उसमें कोई प्रॉब्लम है नहीं होना चाहिए ऑब्वियसली। तो इसके लिए एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जिसका नाम है नैनी, नैनी ही करती है ना, नैनी हेल्प करती है, तो ये है चाइना में, ठीक है। U N C I T R A L news में ये क्या है? तो ये जो है ये इंसॉल्वेंसी, यानी कि बैंक में जो लोग पैसा नहीं दे रहे हैं लोन लेके, उनके लिए ये अभी शुरू किया गया है, जो कि अमेरिका में है, मतलब यूनाइटेड नेशन का है, सॉरी यूनाइटेड नेशन का है U N C I T R A L. सेहत ऐप जो है ये डिफेंस मिनिस्ट्री का ऐप जानते हैं, ये मत सोचिएगा कि ये सब का है। सेहत जहां पे आप बात करें service e health assistance tele consultants, ये सेहत यहाँ का है। वयम रक्षकम वी प्रोटेक्ट, एक और दिन बताएं, दो बार बताने से हमको लगता है, मेरा मानना है कि बहुत दिन बाद रिवाइज करने से अच्छा है कि विद इन टू डेज अगर आप वही चीज़ रिवाइज कर लीजिएगा तो आपको वो चीज़ याद हो जाती है, इसलिए आजकल हम एक दिन पहले का भी रिविजन सेशंस ला रहे हैं। वयम रक्षकम वी प्रोटेक्ट, ये ये किसका लोगो है? ये इंडियन कोस्ट गार्ड का लोगो है।
स्पाइक वैक्स, स्पाइक वैक्स जो है इसको यूएसएफडीए ने अभी अप्रूवल दे दिया है। ये फार्मास्यूटिकल कंपनी है, तो ये किसका है ये स्पाई वैक्स, मतलब कंपनी नहीं है, दवाई है, किस कंपनी का है? मॉडर्ना का है, मॉडर्ना का है, ठीक है, याद रहेगा। Corporate tax, federal corporate tax, corporate tax जितना कम होगा, जितना कंपनी वाले को कम टैक्स देना पड़ेगा, वो उतना ज्यादा कंपनी खोलेगा। मैम आज तो कभी मार रहे हैं फिर भी गलत नहीं हो रहा है, वेरी गुड, क्योंकि आप लोगों ने पढ़ लिया है ना। अब ये यूएई का है ये, ठीक है, यूएई का है। उसके बाद आप देखें लेप्रोसी रेट, कुष्ठ रोग जो होता है, कुष्ठ रोग हम लोगों में कितना, भारत में जो है कितना ज्यादा केस आया है, पैंसठ हजार वन हंड्रेड फोर्टी सेवन केस आया है। World game athlete of the year award ये एक फुटबॉल प्लेयर को मिला है जो कि केरला के ब्रांड एम्बेसडर भी है, उनका नाम है P R Sreejesh. Yes. Space X, space X ने एक देश के साथ मिलकर Cosmo Sky Med second generation C S G two शुरू किया है, इसको लॉन्च किया है स्पेस एक्स जो कि एलॉन मस्क का है, और ये जो है इटली का है। क्लियर है गाइस? तो ये कहाँ का है? इटली का है। Very good. एंटोनियो कोस्टा ये प्राइम मिनिस्टर बने हैं, पांच बार बोलो एंटोनियो कोस्टा, एंटोनियो कोस्टा क्यों नहीं याद होगा यार, याद हो जाएगा। तुम लोग मन में भर लियो कि नहीं याद होना है, ये ऐसा नहीं होता है। जब अपना सब्जेक्ट पढ़ते हैं फेवरेट वाला तो नहीं भी आता है तो उसके लिए वो करते हैं ना, कोशिश करते हैं कि, और बोलते हैं कि नहीं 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 आज तो करके जाना है इसको। तो वैसे ही current affairs भी है, इसको ऐसे एकदम वो वैसे मत ट्रीट करो, सौतेला बिहेवियर जो होता है, ठीक है। हाँ, जुझारूपन समझते हैं, जुझारूपन कि करके रहना यार, ये काम हो क्यों नहीं रहा है, हम मैं तो करके रहूंगा, मैं तो करके रहूंगी। वो जुझारूपन बहुत जरूरी है पढ़ाई के लिए, वो लेके आओ अपने अंदर, ठीक है। ये पोर्तुगल है, पोर्तुगल का कैपिटल है लिस्बन, पोर्तुगल में बहुत एक इंपॉर्टेंट इंसान भी रहते हैं। चलिए, तो यही था सेशन। अब आपको किसी भी चीज़ की तैयारी करनी है, आपको पता है कि स्टेप नंबर वन क्या है कि आपको अड्डा 24/7 के ऐप पे जाना है। कहाँ जाना है? अड्डा 24/7 के ऐप पे जाना है। वहाँ पे स्टोर के सेक्शन में जाना है, मोबाइल में खुलेगा स्टोर। स्टोर के सेक्शन में जाके आप जिस भी चीज़ का तैयारी करें, जैसे आज CISF का बैच शुरू हो गया है, CDS स्टार्ट हो गया है, सिविल के लिए सारे पैक्स हैं आपके पास, HAL का बैच तो हम ही पढ़ा रहे हैं, तो उसके बाद मैकेनिकल है, इलेक्ट्रॉनिकल है, जो जितना भी चीज़ है सब आपको इस स्टोर पे मिल जाएगा।
सीरियस हो जाओ, पढ़ाई शुरू कर दो। महापैक में ये फ़ायदा है कि जो दुनिया का सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए वो होता है टेस्ट। हम यहाँ पे क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन आंसर क्यों नहीं कर, क्यों कराते हैं? हम बैठ के पढ़ाना शुरू कर सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन आंसर इसलिए कराते हैं क्योंकि एग्जाम में तो वही आएगा ना, ऑप्शन से एलिमिनेट करके आंसर देना है। तो टेस्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट। पहला चीज है थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट, ज्यादा नहीं, ज्यादा सुन लोगे तो फिर एकदम डूबना शुरू कर दोगे। तैरना है ना, we have to sail through, तो थोड़ा सा कॉन्सेप्ट, ज्यादा से ज्यादा practice. And the final thing is, कोई भी बच्चा मेरा स्टूडेंट बिना मॉक टेस्ट लगाए अगर एग्जाम में गया तो एकदम वही बात हो जाएगा कि विराट कोहली जो है बिना प्रैक्टिस मैच खेले सीधे वर्ल्ड कप फाइनल में पहुंच गया। तो यही गलत बात है, नहीं करना है, मॉक टेस्ट लगा के जाना है। मॉक टेस्ट ऐसा लगाना है जो कि एग्जाम में आएगा, तुम लोग कोई भी उठा के लगा लोगे, that is not important, that is कोई रेलेवेंस नहीं है। तो आपको अड्डा 24/7 का ही मॉक लगा के जाना है हर एग्जाम के लिए। यहाँ पे आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगा। प्राइम टेस्ट पैक लोगे तो जैसे मान लीजिए कि हम बैंक का प्राइम टेस्ट पैक ले लिए, प्राइम टेस्ट पैक लेने से कि बैंक का जितना परीक्षा है सबका टेस्ट इसमें प्राइम टेस्ट पैक में आ जाएगा, ठीक है। So that is the thing. Code कौन सा यूज करना है मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए? वाई तीन सौ बत्तीस यूज करना है। कोई डाउट है किसी को, कुछ कष्ट? आज हम कहाँ कहाँ प्रकट होंगे हम बता देते हैं पहले ही। तो पहले तो अगर कोई एनडीए का बच्चा है तो 10 बजे आ जाइएगा। मान लीजिए आप एनडीए के बच्चे नहीं भी हैं, डिफेंस का महापैक है आपके पास, तो भी आप 10 बजे एनडीए के सेशन में आ जाइए, बहुत इंपॉर्टेंट सेशन चल रहा है। 2 बजे हम प्रकट होंगे इंजीनियर्स के बीच, जहाँ पे हम लोग पॉलिटी पढ़ रहे हैं। फिर 4 बजे एचएएल का पेड बैच चल रहा है। अगर किसी के पास इंजीनियरिंग का महापैक है तो एचएएल के पेड बैच में आ जाइएगा, वहाँ लोग हम लोग हिस्ट्री पढ़ रहे हैं। और 5 बजे यूट्यूब पे आपको सीआईएसएफ का ज्योग्राफी का क्लास मिल जाएगा। क्लियर है? और कोई भी डाउट होगा, मैम एसएसबी में क्या पहन के जाना है, एसएसबी में ये क्या होगा, या फिर किसी भी एग्जाम से रिलेटेड, तो आप लोग हमको मैसेज कर सकते हैं और हम आपको कहाँ क्या बताएंगे उसका सोल्यूशन। और गाइज, और जितने पीडीएफ्स हैं अड्डा 24/7 के ऐप पे आपको सारे पीडीएफ्स मिल जाएंगे, ठीक है। So that was the session, thank you very much for the session. Hopefully आपको सेशन पसंद आया होगा। Any feedback you let me know in the comment section, I will improve it. It is not a rigid session, बहुत ओपन प्लेटफॉर्म है, जिस तरह का जो भी चीज़ चाहिए बताओ, we will do it. Okay guys, thank you very much for watching. Let's meet on these times. Thank you.